हेलो एंड welcome, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे youtube channel Anvira education पर और मैं संपत लीड आप सभी के सामने जो है mysql का एक और नया वीडियो लेके हाजिर हो चुका हूं। आज इस mysql के नए वीडियो के अंदर हम जो है अपडेट कमांड के बारे में पढ़ने वाले हैं। यानी आपने अगर डाटाबेस के अंदर अपने जो है टेबल में डाटा को फीड कर दिया है, आपने जो है इसमें सेव कर दिया है, अगर बाद में आपको ऐसा लगता है कि उसके अंदर आपको कुछ चेंजेस करने की जरूरत है तो आप उसको चेंजेस कैसे करेंगे, उस डाटा को जो है आप अपडेट कैसे करेंगे, ठीक है, परमानेंटली। तो उसके ऊपर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में दिए गए बेल आइकन को क्लिक करके नोटिफिकेशन आप जो है ऑन कर दीजिए। जैसे ही मेरा नया वीडियो अपलोड होगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम जो है आगे बढ़ने से पहले आपके सामने जो है मैं सेलेक्ट का सॉरी अपडेट का जो है कमांड आपके सामने लेके आ जाता हूं। अपडेट का कमांड इस प्रकार से होता है कि पहले आपको जो है अपडेट कीवर्ड लिखना पड़ता है, उसके बाद में आपको जो है यहाँ पर देना पड़ता है अपना टेबल का नेम, उसके बाद आप लिखेंगे सेट कीवर्ड और यहाँ पर आप लिखेंगे कॉलम नेम और उसकी वैल्यू, ठीक है। अगर वो स्ट्रिंग में है तो यहाँ पर आप डबल कोटेशन यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से दूसरे कॉलम की नाम उसकी वैल्यू और तीसरा कॉलम उसकी वैल्यू, इस प्रकार से आप जितने चाहे कॉलम ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद में आप यहाँ पर वेयर और कंडीशन क्रिएट करेंगे। एक चीज आपको मैं आगे बढ़ने से पहले ये बताना चाहूंगा कि अगर आप वेयर के आगे यहाँ पर जो है कंडीशन नहीं क्रिएट करते वेयर कंडीशन, तो इसका मतलब ये होगा कि जो भी आप वैल्यू सेट कर रहे हैं वो उस फील्ड में सभी रोज में सेट हो जाएगी। तो आप अगर स्पेशली चाहते किसी एक या दो जो है कैंडिडेट के ही वो रिकॉर्ड अपडेट होना चाहिए या रो का डाटा अपडेट होना चाहिए, तो आपको वेयर कंडीशन का यूज लेना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का इस प्रैक्टिकल क्लास, ठीक है। तो सबसे पहले मैं जो है अपने एग्जाम कंट्रोल को स्टोर स्टार्ट कर देता हूं। तो यहाँ पर अपने सामने एग्जाम का कंट्रोल जो है पैनल स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर मैं अपाची सर्वर को स्टार्ट कर देता हूँ। देन उसके बाद मैं यहाँ पर mysql सर्वर को स्टार्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये दोनों जो है एक बार अपने स्टार्ट हो जाते हैं। उसके बाद हम अपना mysql जो है स्टार्ट करेंगे, mysql वर्कबेंच। तो यहाँ पर अपने इस कनेक्शन के ऊपर डबल क्लिक करके इसका एडिटर ओपन कर लेते हैं। अब देखिए अपना एडिटर ओपन हो चुका है। अभी हमें जो सबसे पहला काम करना है वो है अपना डाटाबेस ओपन करना या उसको यूज करना। तो यहाँ पर हम लिखेंगे यूज और डाटाबेस का नेम और इसको कर दूंगा मैं यहाँ से एग्जीक्यूट। ये देखिए अपना डाटाबेस सेलेक्ट हो चुका है, यहाँ पर लिखा आ चुका है, ठीक है। अब हम अपने टेबल का एक बार रिकॉर्ड आपके सामने लिख के आ जाते हैं। तो यहाँ पर टेबल का रिकॉर्ड लिखने के लिए हम लिखेंगे सेलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नेम। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ स्टूडेंट, इसको मैं यहाँ से एग्जीक्यूट कर देता हूँ। ये देखिए अपना स्टूडेंट नाम का जो टेबल था उसका रिकॉर्ड यहाँ पर आ चुका है।
अब मैं यहाँ पर देखिए आपके सामने एक एक करके जो है रिकॉर्ड को समझाता हूँ, ठीक है। अभी इस टेबल का रिकॉर्ड जो है यहाँ पर मैं इसको रहने देता हूँ, मैं यहाँ पर एक अलग से टैब के अंदर यहाँ पर आपको समझाता हूँ इसके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अगेन जो है इस रिकॉर्ड को लेके आ जाता हूँ। ये मैंने आपकी सुविधा के लिए जो है सेकंड वाला टैब ओपन किया है, जिससे आपको यहाँ पर ओरिजिनल रिकॉर्ड यहाँ पर पता चलता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अगेन यहाँ पर जो है दूसरी बार इसको ओपन कर लेता हूँ ताकि अपन को ये जो है साथ में प्रैक्टिकल समझ में आएगा। अब देखिए मैं यहाँ पर आपके सामने इसको समझाता हूँ। मान लीजिए मेरे को यहाँ पर 101 मीनाक्षी का जो एज है वो 21 करना है या 20 करना है, ठीक है। तो आप देखिए पहले यहाँ पर, यहाँ पर हम पहले डालेंगे अपडेट और उसके बाद उसकी टेबल का नेम। तो चलिए यहाँ पर मैं शुरू कर देता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अपडेट और टेबल का नाम दे देता हूँ मैं स्टूडेंट, ठीक है, स्टूडेंट। और उसके बाद देखिए हम क्या लिखते हैं। तो नेक्स्ट हम जो है इसके अंदर लिखेंगे सेट और कॉलम का नेम, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा सेट और कॉलम का नेम है अपना एज। यहाँ पर एज हम कौन सी फिट जो है इसके अंदर सेट करना चाहते हैं वो है अपनी 20, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम मैं यहाँ पर अगर वेयर कंडीशन क्रिएट नहीं करता तो यहाँ पर जितनी भी एज है सभी की एज जो है 20 हो जाती। तो मुझे सिर्फ यहाँ पर एक ही का जो है एज चेंज करना है तो मैं यहाँ पर उसका जो है रोल नंबर या कुछ भी लिख सकता हूँ, ठीक है, जो यूनिक हो वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रोल नंबर इक्वल 101 और इसको मैं सेमीकलन दे देता हूँ। अब क्या होगा कि ये चेक करेगा रोल नंबर 101, यहाँ पर ये सेट करेगा, इसके अंदर एज जो होगा वो 20 करेगा। कहाँ पर रोल नंबर 101 की जो वैल्यू है एज में, ठीक है। मैं इसको यहाँ पर कर देता हूँ एग्जीक्यूट, ठीक है। और यहाँ पर इसको मैं अगेन एग्जीक्यूट करता हूँ और सॉरी यहाँ पर मैं जो है इसको अगेन यहाँ पर सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, इसको यहाँ से एग्जीक्यूट कर देते हैं। तो यहाँ पर रोल नंबर 101, यहाँ पर वैल्यू अटैच हो चुकी है, बट हाँ अब हुआ है। यहाँ पर हमने जो है स्पेस नहीं दिया था इसको। देखिए यहाँ पर मैं इसको अगेन कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये जो है मिनिक मीनाक्षी का जो है रिकॉर्ड यहाँ पर आपके सामने लेके आ चुका है, ठीक है। हमने यहाँ पर जो है एज सेट की थी 20, वो देखिए यहाँ पर आपके सामने इसका एज 20 हो चुका है। मान लीजिए मैं अगेन एक दूसरा रिकॉर्ड लेता हूँ जिसमें मेरे को 235 जिनके रोल नंबर है उनका एज मेरे को 25 या 21 करना है। मैंने गलती से जो है इसका 23 कर दिया, इसको 21 करना है, तो मैं कैसे लिखूंगा इसको।
तो मैं यहाँ पर एज को यहाँ पर कर देता हूँ, जो भी मेरे को एज सेट करना है 21 कर दिया, और यहाँ पर रोल नंबर मैं लेके आ जाता हूँ 235, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको डाल देता हूँ 2 3 एंड 5, ठीक है। यहाँ पर इसको एग्जीक्यूट कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये चेंज हो चुका है डिटेल्स, और इसको यहाँ पर अभी देखिए आप 23 हैं, इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपके सामने 21 का रिकॉर्ड आ चुका है। तो ये था साथियों अपडेट कमांड की सहायता से हम एकल यानी सिर्फ एक रिकॉर्ड को कैसे चेंज कर सकते हैं। आपको मान लिया कि यदि एक से ज़्यादा रिकॉर्ड को चेंज करना है तब आप क्या करेंगे, ठीक है। मेरे को एक साथ दो कॉलम जो है कि वैल्यू को चेंज करना है तो मैं क्या करूंगा, तो यहाँ पर सिंपली आप कोमा कीजिए, उसके आगे आपको जो भी चेंज करना है वो यहाँ पर कर दीजिए। जैसे मान लीजिए मेरे को यहाँ पर मोबाइल नंबर के अंदर चेंजेस करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर देख लीजिए, यहाँ पर two five eight seven four one. तो यहाँ पर मैं जो है इसमें मोबाइल नंबर जो है अदर ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखूंगा उस कॉलम का नेम। तो कॉलम का नेम हो गया अपना फ़ोन, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ इसके अंदर फ़ोन, और यहाँ पर आप अपना जो भी नया डाटा ऐड करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप डाल दीजिए, ठीक है। इसको सेमीकलन सॉरी यहाँ पर कोमा लगा दीजिए और नेक्स्ट आप एज इट इज इसको चलने दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ एग्जीक्यूट, तो यहाँ पर देखिए ये चेंज हो चुका है। यहाँ आके मैं जो है इसको चेक करता हूँ, तो ये जो है टू थ्री फाइव के अंदर ही चेंज करेगा क्योंकि हमने रोल नंबर जो है इसके अंदर चेंज नहीं किया है। ये देखिए यहाँ पर जो रोल नंबर अभी हमने जो फ़ोन नंबर सेट किए थे वो यहाँ पर ऐड हो चुके हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार से हम जो है एक से अधिक जो कॉलम है उसको भी यहाँ पर हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको ये समझ में आ चुका होगा कि अब मान लिया आपको एक साथ, ठीक है, एक साथ एक से अधिक और रोज का डिटेल्स सेट करना है तो आप क्या करेंगे, ठीक है। जैसे मैं मान लेता हूं कि यहाँ पर ये जो एज है, ठीक है, यहाँ पर लक्षिता देन यहाँ पर ललित, इन दोनों का जो है एज है वो 22 होना चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर पहले हम एज सेट कर देते हैं 22, ठीक है। अब आगे यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखिएगा आप, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दोनों आईडीज का चेंज करना चाहता हूं, तो मैं यहाँ पर रोल नंबर जो है उसको इस प्रकार से लिखूंगा, वेयर रोल नंबर, और उसके आगे मैं लिखूंगा इन। यहाँ पर इन ऑपरेटर का प्रयोग करेंगे और उसके बाद में हम वो रोल नंबर जो है यहाँ पर डाल देंगे। तो यहाँ पर रोल नंबर है अपने 215 देन 105, ठीक है। तो यहाँ पर 105 आ गया, कोमा देके आप 215 डाल दीजिए। एक बार चेक कर लेते हैं हम, 215 और 105 का जो एज होगा वो आपके 22 हो जाएगा इन दोनों का, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मैं एग्जीक्यूट कर देता हूँ, सेमीकलन। अब इसको हम करते हैं एग्जीक्यूट। तो यहाँ पर अब वापस देखते हैं हम, यहाँ पर आके देखिए कि यहाँ पर जो 23 और 32 है वो अब 22 कन्वर्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये एग्जीक्यूट हो चुका है, इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पर सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, इसको एग्जीक्यूट। यहाँ पर देखिए आप दोनों का एज जो था वो 22 हो चुका है, क्योंकि हमने एक साथ एक से अधिक रोज का इस बार डाटा जो है चेंज किया। और कॉलम का करना है तो आप यहाँ पर जो है आगे जाके इसके आगे जितने भी आप कॉलम चाहते हैं वो डाल ही सकते हैं, ठीक है। तो ये आज सिंपल सा है और एक शॉर्ट सा वीडियो था अपडेट कमांड के बारे में। आपको ये वीडियो आपका जो है आज का कैसा लगा है जल्दी से अपनी राय कमेंट बॉक्स में दे दीजिए, और ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़्यादा से ज़्यादा कर दीजिएगा, ठीक है। इसी के साथ मैं संपत लीड आप सभी से अलविदा लेता हूँ। मिलते हैं mysql के एक और नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।